आप देख रहे है धर्म शिक्षा आईए जानते है आज का राशी फल रहने वाला है तदुपांद 10 में देथी आरंब हो जाएगी नक्षत्र विसाखा रहने वाला है राती के 9 बज कर 16 मिन तक तदुपांद अनुराधा नक्षत्र आरंब हो जाएगा वत्योहार में आज यसे कुछ नहीं है मित्रों कर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार जनना है एक-एक मोहरतो हुवया में जननना है तो description में आज के धर्म सिख्षा पंचांग का link दिया हुआ है वहाँ जाकर आप आज क्पंचांग विस्तारप्रो जय माता दी जोब लिखें मित्रों आज के 12 रासी का रासी फल आपको बताना आराम करों उससे पहले आए हम सही मिलकर एक नज़र डालें आज के गरहों की स्थिति पर क्योंकि गरहों की स्थिति पर ही पूरा का पूरा रासी फल निर्वर करता है आज गुरु राहु दोनों चंदरमाका यहां पर रासी पर विरतन हो रहा है विश्चीक रासी में चंदरमा उसके बाद जा रहे है तो इन से भी गरहों का मिलादला हाल आज के रासी फ़ल में जानेंगे तो आई यह बात करेंगे पहली रासी मेंस रासी की मेश रासी में चंद्रमा आज सात्मी अस्थान में विराजित है जिसके फलसरूप आज आप अपने काम मों में मजबूती के साथ डटे रहेंगे अपने बच्चों के साथ आपका समय अच्छा भी देगा कई माईनों में आज का सदिन आपके लिए चिनोधियों से भरा रह सकता है आज अगर आपको जीवन का कोई बड़ा फैसला लेना हो तो किसी अनभवी लोग की सलाह जोड़ ले आपके मन में आज कोई नाकरात्मक विचारा सकते हैं जिससे आपके कारी प्रभावित भी हो सकते हैं आज आपकी बोली गई बातों को आपके परती द्यंदियों दोरा तोर मरोर कर पेस किया जा सकता है तो कुछ भी बोलने से पड़े साभानी बढ़ते हैं किनी किनी जातकों के उनके पिता के साथ समंध विगर सकते हैं तो यहाँ पर आपको साभानी निश्ची दोर पर रखनी चाहिए आज अगर घर के बड़े कासिरवाद लेकर किसी काम के लिए निकलेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी ओफिस या व्यापार में आपके सहकरिमियों के साथ आपका दिन अच्छा बीतेगा बात करेंगे व्यापार और धनकी तो व्यापार की दृष्टी से आज का दिन आपके लिए अच्छा रहने वाल है जो जातक व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में लाभ हो सकता है समान व्यापारियों की बीच आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी अवैसक्ता होने पर आपके भाई बहनों से आपको आर्थिक मदद भी मिल सकती है नोकरी करने वाई जातों के लिए भी आज के निच्छा रहने वाल है आफिस में जो सहकर्मी है साथ में काम कर रहे हैं और सिनियर इनके बीच आपका मान समान बढ़ेगा विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थी आज अपने लक्ष की प्राप्ति के लिए ज़्यादा मेहनत करेंगे तो ही आपको सफलता की प्राप्ति होगी स्वास्त की बात करेंगा तो स्वास्त की देश्टी से कुल इमला के आज के आपके लिए अच्छा रहने वाला है किनी किनी जातकों को किसी प्रकार की चिंता भी रह सकती है प्रेम समन्द की बात के तो विवाहित जातकों को आज जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा जो जातक और विवाहित है उन्हें नया पार्टनर भी मिल सकता है आज किन तामबे के बरतन में पानी पियेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरं केसरिया रंग लकी नमबर आठ रहने वाला है बात करेंगे वरिस्रासी की वरिस्रासीम चंदरमा आज छठे स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुब आज आपके कारियों की अधिक्ता रहेगी कारी छेत में पडिवरतन का मन भी आपका हो सकता है आज आप अपनी वानी की मर्धुटा से बहुत सारे कारियों को लिप्टा सकते हैं अगर आप अपनी वानी पाज अंकूस नहीं लगाएंगे तो बहुत साई लोगों के आक्रोस का सामना आपको करना पड़ सकता है सासन और सत्ता के लोगों से कुछ सहयोग आपको मिल सकता है आपके परिवार की पर्तिष्ठा बढ़ेगी अगर कुछ नया कारी आरम करना चाहते हैं तो उसमें कुछ समस्यावत्पन न हो सकती है। मन में किसी प्रकार की चिंताएं भी रह सकती है। व्यापार और धन की बात करें। तो अगर कहीं आपके पैसे बकाया हैं तो वहां से पैसे वसुली की पूरी संभावना बन रही है। पिछले कर्ज को आप चुका पाएंगे, व्यापार में गर कुछ लंबे समय से दिक्कतें चली आ रही हैं तो उसे खत्म करना अब अती आवस्यक हो गया है। इससे वरना बहुत ही ज़्यादा हानी का सामना आपको आगे चलकर करना पड़ सकता है। विद्यार्थी की बात करें, आज आपका मन पढ़ाई में लगेगा, लेकिन सफलता प्राप करने के लिए आपको और भी ज़्यादा मेहनत करने की आवस्यकता है। स्वास्त की बात करें, जिन जातकों को जोरों का दर्द या गठिया से समधित समस्या रहती हैं, उन्हें थोड़े परिशानी का सामना भी करना पड़ सकता है। आज आपको तनावपुन वातावरन में रहने की सला बिलकुल भी नहीं दी जा रही है। प्रेम समन्द की बात करें, आज आपका पारिवारिक जीवन सुख में रहेगा, जीवन साथ ही को समय दें और उसे समझें इससे आपके प्रेम समन्द में नई उरजा का संचार भी होगा। लेकिन प्रेम समंधों में सोच समझ कर आगे बरहे, किसी तीसरे व्यक्ति की वज़ा से अपने प्रेम समंध में दरार उत्पना ना होने दे। आज किन गेहुं से बनीवी चीये खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब रंग सफेद रंग लगी नमर 11 बात करेंगे मित्रुन रासी की। मित्रुन रासीम चंद्रमा पांचमें अस्थान में भिराजित हैं जिसके फ्रसुप आज आपको कई परकार के परिशानियों से मुक्ति मिल सकती हैं। इसके लिए आपको अपने बच्चों की परहाई में रूची समझनी होगी, बच्चों को उनके केरियर के परती प्रेरीद भी करें। आपको सोशल मीडिया और मुवाल फून से थरदूर रखें, अब आपको अपने केरियर के परती सचीद भी हो जाना चाहिए। स्वास्त की बातकेत आज आपको किसी प्रकार की चिंता रह सकती है, मन असांत भी रहेगा, जुद्धा तक पहले सी विवान है, उन्हें अपने स्वास्त का ज्याद ध्यान रखना चाहिए। प्रेम समन्द की बातकेत आज आप जीवन साथी को समय दे पाएंगे, जीवन साथी पर किसी प्रकार का सक करने से पहले सच्चाई को जानने की कोशिस करें, अगर आप लंबे समय से प्यार की जहार की सोच रहें, तो यह समय आपके लिए अच्छा सा भीत हो सकता है, आज क किसी पर भी अपनी बातें थोपने की कोशिस ना करें, आपको यहां से नुक्सान हो सकता है, आपके दोस्तों के साथ अच्छे समन्द बना के रखने का प्रयास करना चाहिए आपको, उनसे लड़ाई जहरे की संभावना बन रही है, सांती से अगर काम लेंगे तो आपके बहुत सारे काम बन भी सकते हैं, अपने लगदों और आत्मिस्वास से आप अपने कारियों को बहतर धंग से कर पाएंगे, जुरा तक मीडिया से जुरे हुए हैं, उनके लिए आज की नच्छा रहने वाल हैं, व्यापार और धन की बातकेत, आज अपने साहस और प्रक्रम के बल पर अपने कारी छेत्र में स्थिति को सुधार सकते हैं, आपका आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा, यस और कीर्थी में विर्धी भी होगी, आपके व्यापार में तेजी देखने को मिलेगा, अपने काम पर फोकस रहें, इससे आपको फायदा होगा, नोकरी करने वा सफलता इसी से मिलेगी, स्वास्त्र की बात के जिन जातकों को जोरों का दर्द रहता है, उन्हें आज परेशा नहीं हो सकती है, आज आपका ब्लेड प्रेसर नॉर्मल रहेगा, व्यायाम करें, योग करें, इससे आपको स्वास्त्र में फायदा भी होगा, प्रेम समन्द क की बात करें तो आज आपके जीवन साथी के साथ किसी दूसरे के वजह से मतभेद उत्पन हो सकते हैं तो कुछ भी ऐसा सोचने से पहले बातों को गहराई से जानने की कोशिश जरूर करें आज की निगर मसूर की डाल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए सुबरंग सिल्वर कला लकी नमर छे रहने वाला है बात करेंगे अब सिंह रासी की सिंह रासीम चंद्रमा तीसे स्थान में विराजित हैं जिसके प्रसुब आज आपको आपके छोटे भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा आपके जरूत्वन ब्रत्ति की मददाद पाएंगे परिवार के साथ किसी धार्मिक यातरा पर जाने के या धार्मिक कारी करने के अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं आज किसी गरत फहमियों के कारण आपके और आपके प्रियेजनों के बीच लराई जगरे हो सकते तो यहाँ पर साबधानी भी रखनी चाहिए व् तक नोकरी करते हैं, उनको ओफिस में ऐसे लोगों से साभान रहना चाहिए, जो उनके दोस्तों हैं, लेकिन उनकी छवी विगारने की कोशिज भी करते रहते हैं, विद्यार्थी की बात करें, तो विद्यार्थियों के लिए आज करी मिलादला रहने वाला है, पढ़ाई से मन भटकेगा, ऐसे में अपने लक्ष का ध्यान करेंगे तो आपको फायदा भी होगा, स्वास्ता की बात करेंगे आज आपका स्वास्ता अच्छा रहने वाला है, चुस्ती और फूर्ती कानभाव करेंगे, लेकिन आपको मौसमी विवारियों से सचेत रहना चाहिए, मौस परांग लकी नमबर रहने वाला तीन, बात करेंगे अब कन्यारासी की, कन्यारासीम चंद्रमा दूसरे स्थान में विराजित है, जिसके प्रसुब आज आपका मन आत्म विश्वास से भरपूर रहेगा, लेकिन मन में नाकारात्मक विचार भी आ सकते हैं, छोटी मोटी प बिना जांच परताल किये, किसी व्याविसाय या कानूनी दस्तावेच पर हस्ताक शर्तों बिल्कुल भी ना करें, इससे आप मुस्किलियों में पढ़ सकते हैं, व्यापार उधन की बात करत, आज आपको व्यापार में लाब होगा, व्यापार में जो भी आपके प्रतिद पर इच्छा की त्यारी करने वाले विद्यार्थी, अपने दिर इच्छा सकती से लक्ष को प्राप्ट कर सकते हैं, तो अपने पढ़ाई पर ध्यान दें, स्वास्ति की बात करें, आज आपको मौस्मी व्याणियों को लेकर सतर्पता रखनी चाहिए, आपके साररेक और मा आपके समन मधूर होंगे, आज किन हरी स्वियां खाएंगे तो आपके लिए सुप रहेगा, आपके लिए आज का सुप लंग ब्राउन कुलर लकी नमर एक रहने वाले हैं, बात करेंगे अब तुलाडासी की, तुलासीम जंद्रमा आज प्रथामस्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुब आज आपको आपके दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा, आज कोई भी निर्ने, भाउकतावस ना लें, ऐसे निर्नेव से आप परिशानी में पर सकते हैं, बेरोजगार जातकों को रोजगार की प्राप्ती होगी, आपको आज भागे का साथ भी मिलेगा परिवार के किनी दो सदस्यों के बीज मनमटाव बढ़ सकता है, अगर आज पूरे परिवार के साथ किसी धार्मी कारी को करेंगे, तो उसमें आपको सफलता भी मिलेगी, आज आपको आपके सहकरीमियों का सहयोग प्राप्त होगा, लेकिन ध्यान रहे, वह आपके काम का के परियर भी लेने का प्रियास कर सकते हैं, आज किसी सुनी-सुनाई बातों पर आँख मूंद कर भरोसा ना करें, सच्चाई को परखें तब ही आगे बढ़ें, व्यापार अधन की बात के द्व्यापारियों को आज कोई भी निर ने, बहुत ही सोच समझ कर लेना चाहिए, क आज आपका मन पढ़ाई में लगेगा, आप जिस लक्ष की प्राप्ति चाहते हैं, उसके लिए अच्छी योजना बना कर करी मेनद करें, सफलता मिलेगी आपको, स्वास्त की बात केद आज आज आपको अपने स्वास्त के परती सचे तरहना चाहिए, जिन जातकों को हाई आज अपने जीवन साथी के साथ आपकी नोगजोंग भी हो सकती है, बाद में सब कुछ ठीक भी हो जाएगा, और विवाही जातक प्रेम समन्द में कोई भी नया रिस्तर बनाने से पहले, सामने वाले को जोरू पढखें, आज आपके प्रेम समन्द में किसी प्रकार की चि में विराजित है, जिसके फ्रसव अगर आप किराए के मकान में रहते हैं, तो आपके मकान मालिक के साथ समन्द भी गर सकते हैं, तो यहाँ पर आपको साभनी बरतनी चाहिए, आज आपको संतान के तरप से घुसी हो सकती है, पड़िवार में साकारात्मग वातावन किसी पुरानी समस्या का अंत भी संभव हो है। आपके आत्मिश्वास में कमी आ सकती है। साथ ही अपने वानी पे नियंतन भी रखें क्योंकि आज आपके लराई जहरे की योग भी बन रहें। ओफिस में आपके सीनियर आपको किसी काम को लेकर उक्सा सकते हैं। धहरी से कामने यही एक सोची समझी साजीस भी हो सकती है। व्यापार और०हन की बातकेद आज आपको व्यापार में हानी का सामना करना पर सकता है। अगर इस अपिसे के साथ पार्टनरश् celebr करते हैं तो उनके साथ मिलकर आप अपने व्यापार को लाब में ले जा सकते हैं। अगर अच्छी ओधना बनाएंगे उस पर अमल भी करेंगे तो आप अपने हानी को लाप में बदल सकते हैं। विद्यार्थी की बातकेद विद्यार्थियों का मन चंचल रहेगा पढ़ाई के लावा अन्यचीयों में समय बरवाद ना करें अपने पढ़ाई पर ध्यान दें। जिहार करने के लिए आज के अच्छा रहने वाला है। आज के दूज से बनीवी चीयें खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा। आपके लिए आज का सुबरंग कालारंग लगी नम्मर 11 रहने वाला है। बात करेंगे अब धनुवासी की। धनुवासीम चंद्रमा आज 11 हुए स्थान में विराजी थे। जिसके फ्रसुप जो मेहनत आपने पने बीते दिनों में किया है। उसका फल आपको अब मिलेगा। जिसके कान आपके आत्मिस्वास में बढ़ी होगी। आज आप कोई भी नया कारी करने के लिए प्रेद भी रहेंगे। इस नए कारी से आपको सफलता भी मिलेगी। नए लोगों से मिलना दोस्ती होना संभव है। आपको आज कुछ पारिवारिक समस्या का सामना भी करना पर सकता है। लेकिन अगर आप अपने बुद्धी का इस्तेमाल करेंगे तो पारिवारिक समस्या सुधारने में आपको सफलता प्राप्त होगी। आज आपके धहरी म उनके सिनियर अधिकारी उनसे परसन रहेंगे। आज किसी को कर्ज देने से बिल्कुल बचें। आज कोई बहुत जोटमेंब्यक्ती ना होतों से पैसे उधार ना दें। ऐसे पैसे आपके डूब सकते हैं। विद्यार्थी की बात करेंद विद्यार्थियों के लिए आज स्वास्ति का ध्यान जोड़ रखें। प्रेम समंद की बात के छोटी छोटी बातों को लेकर आप अपने जीवन साथी से आज उलज सकते हैं। एक दुसरे से वादव्यार की स्थितित परना हो सकती है लेकिन यह सब होने के बाब जूद आपके रिस्ते मधूर बने प्रेमिर स्परीमिका के साथ समय बिताएं इससे आपके प्रेम समंद बने रहें अच्छे बने रहेंगे। आज के इंचांदी के बड़तन में खीर खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके आज का सुब शूब भेंए लाग लकी साथ प्रती दंद्यों को प्रास्त करने में आपको सफलता की प्राप्ती होगी, अपने घर के काडियों में आज आप वैस्त भी रह सकते हैं, भगवान के प्रती आपकी आस्था परहेगी, लेकिन संतान के तप से थोड़ी चिंता भी आपको रह सकती है, तो अपने संतान का ध्या अधोसी पैधा का महौल भी बन सकता है आज आप आत्मिस्वास से भर्पूर रहेंगे पंतु पिता के स्वास्ति से थर्चिन्तिद भी रह सकते हैं, व्यापार बात करें आज आप मैं आत्मिस्वास भर्पूर होने कारण आप मानसिक तोर पर मजबूत नज़राएंगे जिसका फाइदा आपको विव्यापार में मिलेगा जो अतक नोकरी कर रहे हैं उन्हें अपने सहकरिवियों से चुनोती आज मिल सकती है आज आपके खर्चे ज़्यादा हो सकते हैं तो फिजूल खर्चों पर नियंता जरूर रखें विद्यार्थी की बात करें तो आज आपके मित्र आपका ध्यान पढ़ाई से भटका सकते हैं मुआल फोन में ज़्यादा समय ब्रबाद ना करें अपने पढ़ाई पढ़ाई पढ़ी ध्यान दें स्वास्थ की बात करें आज आपको अपने स्वास्थ के प्रति सजेते रहना चाहिए कोई पुरानी बिमारी आपको आज परिशान कर सकती है कुछ जातकों को जोरो का दर्थ परिशान कर सकता है तो हलका वयाम करना आपके लिए अतिय उत्तम रहेगा प्रेम समन्द की बात के तो प्रेम समन्दों के लिए आज किन अच्छा रहने वाला है जीवन साथी के साथ आज आप समय बिता पाएंगे साथी आप यह भी जान पाएंगे कि आपका पार्टनर आपसे कितना प्यार करता है आज किन उरत की डाल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब नंकाला नंग लगी नमर तीन रहने वाला है बात केंगे कुमरासिकी कुमरासिम चंद्रमा नौए इस्थान में विराजी थे जिसके फ्रसुप आज आप अपनी बातों को समाज में अच्छे डंग से रख पाएंगे जिसके फ्रसुप आपके चाहने वालों की संख्या में विर्दी भी होगी अगर आप रादनिती से जुरे हुएं तो उसका भरपूर लाब भी आपको मिलेगा आपके संतान का सहयोग आपको प्राप्त होगा कोई फसा हुआ रुका हुआ काम व्यापका आज पूरा हो सकता है सरकारी कारियों से आपको आज लाब भी मिलेगा आज आपको आपके मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा आज आप मानसिक सांति का अनभव करेंगे कुछ जाता किसी अग्यात भई से परिशान भी रह सकते हैं व्यापार और धन की बात कर चाहे व्यापार करते हो जौब करते हो आपके अधिनस्त कमचारियों का सही होग आपको प्राप्त होगा किसी करीबी मित्र रियाज सके समंध्यों की मदद से आपके व्यापार में लाब भी हो सकता है आज आपके व्यापारिक पर्तिदंदी आपको व्यापार में नुकसान पहुचाने की कोशेज भी कर सकते हैं लेकिन व्यापार में आपकी स्थिती फिर भी अच्छी बनी रहेगी। जिन जातकों को मकान या गारी की तलास है, उनकी तलास पूरी हो सकती है, जो अतक नोकरी कर रहे हैं, उनके लिए भी आज के अच्छा रहने वाला है। आफिस में कोई नए जीमेदारी आपको दी जा सकती है, आपके ट्रांसफर होने के योग भी बन रहे हैं। जिन जातकों को साथी कितलास है, उनकी खोज आज पूरी हो सकती है। आज आपके लिए लडाई चारे के योग बन रहे हैं, तो आपको अच्छे समन बना के रखने होंगे, खास करके सगे समन्धियों से, परश्यों से। किनी किनी जातकों को कोई अच्छा दोस्त भी मिल सकता है, लेकिन किसी नए पर भरसा करने से पहले, उसकी जांच जरूर करें। आज आपके जिद्धी रवई की वज़े से आपको कुछ नुकसान भी हो सकता है, तो कलपनाओं के पीछे ना दो रहे, सोच समझ कर ही काम ले, अपने पिता और धर्म गुरु की सलाह से, कारियों को करेंगे तो आपको सफलता प्राप्त होगी। व्यापार उधन की बातकर आज आपको व्यापार में करी चुनोतियों का सामना करना पर सकता है, लेकिन इन चुनोतियों से घबराएं नहीं, बलकि इसका सामना डट कर करें। स्वास्त की बातकर विद्यार्थियों के लिए आज किन सामाने रहने वाल है, अपने समय को बरबात करने से बचें समय का एक एक पल महतपूर्ण है, उस पल का लाब जो उठावें। अभी अपना ध्यान सिर्फ उसीप अपने पढ़ाई पाई लगावें। स्वास्त की बातकर आज आपका स्वास्त अच्छा रहेगा, लेकिन आपको अपने स्वास्त का धियान रखना चाहिए, तले, भुने और मसायदार खनों से दूर रहना चाहिए। प्रेम समन्द की बात के जीवन साती से हलकी नोग जोग के बाद अच्छे समन्द भी बनेंगे, आपको कोई अच्छा पार्टनर भी मिल सकता है, लेकिन पार्टनर का चुनाओ करने में सामधानी भी आपको बरतनी चाहिए, प्यार के जार करने से आपको आज बचना भी च इस समय में कोई भी नया कारी आरम करेंगे, तो उसमें आपको सफलताहत लगेगी, आज का असुब समयानी की राहु का लहने वारे, दिल के दो बच कर नौ मिनट से लेकर दिल के तीन बच कर एक्यावर मिर तक, इस समय में कोई भी नया कारी आरम करेंगे, तो उसमें आपक करेंगे किसी नई आपको सफ़ताथ लगेगी तोम तो ये का संपून-रासि-फर कल के संपून-रासिफर के लिए जुरूर ए tofu के साथ और देखते रही ठाल भुंख्छा ज है मतादी ज हीनित बोलो ज है सब परनाम करते हैं बोलो जापल को बनेटकों